एक ही लक्षे है कि जो भी सांसद अवाज उठा रहा है बीजेपी के खिलाफ या बीजेपी के जो नाकामी है उसको जागर कर रहा है निकम्मेपन को जागर कर रहा है उसकी डबल इंजिन्स की सरकार को एक्सपोस कर रहा है उसे निलंबित कर दो आज ये एक बेहद बड़ा राष्टे सुरक्षा का मुद्दा बन गया है मनिपूर, जो मनिपूर से हैवानियत भरी, बरबरता भरी वीडियोज और फोटोग्राफ सामने आ रही है, उससे मुझे लगता है बुरे देश का दिल दहल गया, आपने देखा कि कैसे एक कारगिल युद के समय हमारी देश का एक जमान, एक सूबेदार जिसने देश के लिए लड़ाई लड़ी, देश की प्रभूता कंड़ता की रक्षा करी, आज उसकी धरम पत्नी को निर्वस्त्र करके जिस प्रकार से परेट कराया गया और छेडशार करी गया, उनके साथ कुकर्म कि किया गया, वो बिचारा सूबेदार कहा एकि मैंने देश की रक्षा तो करी, लेकिन मैं अपने परिवार की, अपनी पत्नी की रक्षा नहीं कर पाया, इस से अभधर द्रिश्ये, इस देश के लिए क्या हो सकता, ये महीला सुरक्षा का मुद्धा है, राष्ट सुरक्षा क चल रहा है, उस सेशन में अगर मनिपूर की चर्चा नहीं होगी, तो कहा होगी, लेकिन ग्री मंतरी कहा देए कि हम तयार हैं उन्होंने कल वयान भी जिये, कि हम दूनों सदनों में चर्चा के लिए विपक्षी बादा हुस्पन कर रहा है, विपक्ष तो लगातार नोटिस दर्च कराकर अपनी बात रख रहा है कि रोल 267 के अंतरगत बहस कराइए, सरकार बहस शुरू करें, अपना पक्ष रखें, फिर विपक्ष अपना पक्ष रखें, तमाम सदस से बोलें और इस विचार विमश इस बहस से जरूर कोई समाधान निकलेगा, आज दुख की बात निकलेगे हैं, दुनिया की कई संसद भवनों में इस पर चर्चा हो भी गई है, लेकिन हमारे भारत देश का संसद है, जिसमें मनीपुर पर चर्चा नहीं हो रही है, क्यों नहीं हो रही है, ये मैं कूछना चाता हूं, एक मतब पूर्ण विश्य आपके सामने रखना चात जानकारी है कि मीजोराम के अंदर भी एक पर्टिकुलर समुदाए की खिलाफ वाइलेंस की घटनाएं सामने आ रही है और वहां से उन्हें हिदायतें दी जा रही है कि आप मीजोराम छोड़ कर चले जाएं तो कहने का मतला भी है कि ये अब विशे सिर्फ मनिपुर का नहीं रहा ये एक प्रकार से पूरे नौर्थीस्ट का मसला बनता जा रहा है इसलिए हम सरकार से हाज जोड़कर विनिती करते हैं कि सन्यान लाइब जब जब सदन में विपक्ष जनता की आवाज उठाना चाहता है जो अन्त मुद्दे पर बहस चाहता है और सरकार वो बहस से भागती है तो इसी प्रकार के लोगतांत्रिक हतियार लोगतांत्र को मजबूत करते हैं यह मैंने नहीं खा यह अरुन जेटली साहब उस समय के राज्यसभा के लीडर अफ अपजेशन और सुश्मा स्वराज जी उस समय की लोगसभा की विपक्ष की नेता उन्होंने ये बात कही थी पॉजेशन की केंदरी मंत्री रहे अरुन जेटलीजी और सुश्मा स्वराज जी का कथना में बीजेपी के लोगों को ये कथन दिखाना चाहूंगा पढ़ाना चाहूंगा कि मैं उनको बस यही कहना चाहूंगा कि मनीपूर के अंदर केवल ब्रेकडाउन ओफ लॉइन और कंटिविशन ओं की इंडर मानिपूर की प्रेकडाउन ऑफ यूमैनिटी भी हो गया है और मेरी हाठ जोड जोड़कर विनिती है केंदर सरकार के तमाम मंत्रियों से केंदर सरकार है कि भालत के संविधान का पालन करें आर्टिकल 355 और 356 लागू करें और मनीपूर के गवे इन बिरेन सिंग की भाजपा राज्य की मनीपूर सरकार को बर्खास्त कर राष्ट पर्षिति शासन मनीपूर में लगना चाहिए प्रेजडेंट्स रूल लगना चाहिए आर्टिकल 356 का पालगना चाहिए अब आदमी पाटी आज देजभर में हमारी तमाम एक आई हैं देश की कोने में मनीपूर के लोगों की अवाज उठाएंगी और प्रयास करेंगी कि मनीपूर के लोगों की चीखें सत्ता में बैठे लोगों के कानों तक मूँचे सब्सक्राइब करेंगे कि बिलकुल ही डिस पैशनेटली और प्रयास करेंगे कि बिलकुल ही डिस पैशनेटली और पूरी स्वतंत्रता से इस विशे को फिर से देखें इस पर पुनर विचार करें और संजे सिंग की जो सदसता को आप लोगों ने नीलंबित किया है उसे वापिस लें हमने कल भी कल भी जब उनको सस्पेंट किया गया उसके पांच साथ मिनिट बाद ही उनके चेंबर में ज पूरी से आता हूं बलकि तमाम राजनेतिक दलों के सांसतों ने चेर्मेन साब से निवेधन किया कि आप इस पर उनर विचार करते होए अपने इस निलंबन को रिवोग करें और अगर आपको कोई सजा देनी है किसी सदस्य को तो एक दिन की सजा दे दिजी दो दिन की सजा करें